आपने सुना ही होगा कि हमारे घरों की वायरिंग में लगे हुए सभी डिवाइस जैसे कि ट्यूबलाइट, फ़ैन, एसी, फ्रिज, ये सभी Parallel circuit यानी समानांतर परिपथ में जुड़े होते हैं। और आपने ये भी महसूस किया होगा कि अगर घर का कोई भी बल्ब या ट्यूबलाइट फ्यूज हो जाए तो बाकी कमरों के बल्ब या ट्यूबलाइट सामान्य रूप से काम करते रहते हैं। आपने दिवाली में घर को भी सजाया होगा तो उस टाइम आपने लाइटिंग ज़रूर किया होगा। तो हम लोगों में से ज़्यादातर लोगों ने ये भी महसूस किया होगा कि अगर उस लाइटिंग का एक भी बल्ब फ्यूज हो जाता है तो पूरी की पूरी लाइटिंग काम करना बंद कर देती है। तो चलिए जानते हैं ऐसा क्यों होता है। क्योंकि ये लाइटिंग के सभी बल्ब series circuit में जुड़े होते हैं, यानी श्रेणी परिपथ में जुड़े होते हैं, और एक भी बल्ब अगर फ्यूज हो जाता है तो ओपन सर्किट हो जाने के कारण पूरे लाइटिंग में पावर सप्लाई नहीं पहुंच पाती है, यानी करंट का फ्लो नहीं हो पाता है, इसीलिए वो काम करना बंद कर देता है। तो आज हम बात करेंगे series and parallel circuit के बारे में। H T B HiTech BABAJi simply watch and learn में आपका हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। यदि आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ कर दीजिए, और हाँ, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाते समय ऑल नोटिफिकेशंस ऑन करना ना भूलें, जिससे आप तक हमारे लेटेस्ट और यूजफुल वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। अब एक प्रश्न ये है कि यदि हमको दो बल्ब दे दिया जाए और एक बैटरी दे दिया जाए तो हम बल्ब को कितने तरीकों से कनेक्ट कर सकते हैं? तो इसका आंसर है दो तरीकों से। पहला तरीका है कि बल्ब का एक तार बैटरी के एक टर्मिनल से और उस बल्ब का दूसरा तार दूसरे बल्ब के पहले तार से और दूसरे बल्ब के दूसरे तार को बैटरी के दूसरे टर्मिनल से जोड़ दें, यानी एक सीरीज बन जाएगी, एक बल्ब के बाद दूसरा बल्ब। तो ये तरीका कहलाता है series circuit यानी श्रेणी परिपथ। अब दूसरा क्या तरीका होगा उसको देखते हैं। दोनों बल्ब्स के दोनों साइड के तार को सीधा ले आकर के बैटरी के एक टर्मिनल से और दूसरे दोनों तारों को बैटरी के दूसरे टर्मिनल से जोड़ देते हैं, तो एक Parallel circuit यानी समानांतर परिपथ बनता है। अब Parallel circuit में चूंकि एक ही वोल्टेज सोर्स से सभी डिवाइसेस कनेक्ट होते हैं, तो सभी डिवाइसेस या सभी resistance या सभी बल्बों के अक्रॉस वोल्टेज सेम रहेगा, जबकि करंट अलग-अलग होगा। तो पहला एक चीज़ याद करने की चीज़ क्या है कि Parallel circuit में सभी डिवाइसेस के अक्रॉस वोल्टेज सेम होगा, जबकि उसमें बहने वाली धारा जो है यानी करंट है वो अलग-अलग होगी। जबकि series circuit में एक पावर सप्लाई से एक के बाद दूसरे बल्ब जुड़े रहते हैं आपस में, और लास्ट वाले बल्ब का जो दूसरा टर्मिनल है वो बैटरी के दूसरे टर्मिनल से जुड़ा रहता है। तो ये पूरा का पूरा वोल्टेज जो है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। सभी जो भी सीरीज में बल्ब या resistance लगे हैं उनके बीच ये वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूट होता है। तो इनमें वोल्टेज डिफरेंस अलग-अलग होगा, लेकिन चूंकि एक ही बैटरी से जो करंट निकलती है वो सभी बल्ब से वही गुजरती है, इसलिए इसमें करंट सेम होगा। अब आपका सीरीज और Parallel circuit का कॉन्सेप्ट तो क्लियर हो गया होगा। अब चूंकि बल्ब का कुछ एक resistance वैल्यू होता है, तो अब हम क्या करें, हर एक बल्ब को अगर रजिस्टर के सिंबल से रिप्लेस कर दें तो हमारा क्या बन जाएगा, resistors in series and resistors in parallel. तो हम अब बात करेंगे ऐसी सर्किट का जिसमें resistors जो है सीरीज में लगे होंगे या resistors parallel में लगे होंगे, और इस तरह के सर्किट का हमें इक्विवेलेंट resistance निकालना रहेगा। तो अब सबसे पहले हम सीरीज में जो भी resistors हैं उनकी बात कर लेते हैं, यानी resistors in series circuit. अब इन series circuit में लगे हुए resistors के इक्विवेलेंट resistance को कैसे निकालेंगे, तो इन सभी इक्विवेलेंट resistance को निकालने के लिए सबके इंडिविजुअल resistance की वैल्यू को ऐड कर लेते हैं, तो हमको पूरे सर्किट का इक्विवेलेंट resistance मिल जाएगा। और Parallel में लगे हुए अगर resistors हैं तो उसका इक्विवेलेंट resistance कैसे निकालेंगे, उनका इन्वर्स एडिशन करके निकालते हैं। तो series circuit के केस में इक्विवेलेंट resistance होगा R S equivalent equal to R one plus R two plus R three plus R four and so on, यानी जितने भी resistors जो है सीरीज में लगे हुए हैं उनके resistance वैल्यूज को आप सिंपली ऐड कर लीजिए, वही इक्विवेलेंट resistance हो जाएगा। जबकि Parallel resistors के केस में one upon R P equivalent is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three plus one upon R four and so on, जिसमें से R one, R two, R three, R four ये सभी resistors क्या है Parallel में लगे हैं और इनकी resistance के इन्वर्स को हम ऐड कर देते हैं, सिंपली इन्वर्स करके ऐड करते जाते हैं तो इसका इन्वर्स इक्विवेलेंट निकलता है। तो इससे हम कैलकुलेट कर सकते हैं कि इस Parallel circuit में इक्विवेलेंट resistance कितना होगा। तो अब हम देखते हैं सीरीज और Parallel circuit के कॉम्बिनेशन से बना हुआ एक सर्किट है, उसका इक्विवेलेंट resistance कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो अब हम एक एग्जांपल लिया है जिसमें एक बैटरी है, बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल 10 ओम के एक resistance से जुड़ा है, उस 10 ओम के resistance से तीन और resistance जुड़े हैं, 5 ओम, 20 ओम और 30 ओम। 5 ओम के दूसरे रजिस्टर से क्या है, एक 25 ओम का एक रजिस्टर दूसरा जुड़ा हुआ है और वहां से सिंपली उसका एक टर्मिनल और 20 ओम का दूसरा टर्मिनल सिंपली 30 ओम वाले एक रजिस्टर के एक पॉइंट से जुड़े हैं। वहां से एक 15 ओम जुड़ते हुए बैटरी के निगेटिव टर्मिनल से जुड़ा हुआ है। ये है सर्किट। इसको समझने के लिए यानी इसका इक्विवेलेंट resistance कैलकुलेट करने के लिए हमें क्या क्या आना चाहिए, तीन चीजें आनी चाहिए। पहला यानी ohm's law हमको आना चाहिए, जो कि हमने प्रीवियस लेक्चर में इसको डिटेल में डिस्कस किया है। तो V equal to I R ये क्या है, ohm's law है। दूसरा है parallel circuit के लिए equivalent resistance one upon R equal to one upon R one plus one upon R two. और तीसरा है series circuit का equivalent resistance R equal to R one plus R two. ये तीन कॉन्सेप्ट का यूज करके हम पूरी सर्किट का इक्विवेलेंट resistance कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अब पहले नोट करिए, पहला स्टेप क्या करेंगे, सभी जंक्शंस को आइडेंटिफाई करेंगे। जंक्शंस क्या होंगे, जहां पे दो डिवाइसेस या दो resistors या बैटरी या resistors आपस में कनेक्ट होंगे, उस पॉइंट को क्या बोलेंगे, जंक्शन। तो अभी हम देख रहे हैं कि 10 ओम का एक रजिस्टर और बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल एक पॉइंट से जुड़ा हुआ है, उसको बोलेंगे जंक्शन ए। अब इनको alphabet A B C D से रिप्रेजेंट कर देते हैं। तो ये क्या हो गया, जंक्शन ए। इस 10 ओम का दूसरा जो टर्मिनल है उससे तीन और रजिस्टर जुड़े हुए हैं, उस पॉइंट को हम क्या लिख देते हैं, बी। इसी तरह से 5 ओम और 25 ओम आपस में जुड़े हुए हैं एक पॉइंट पे, उसको लिख देते हैं जंक्शन सी। इसी तरह से 20 ओम और 25 ओम का दूसरा टर्मिनल आपस में एक पॉइंट पे जुड़े हुए हैं, उसको लिख देते हैं डी। और वो पॉइंट सीधा आकर के एक 30 ओम के रजिस्टर से जुड़ा हुआ है, उसको लिख देते हैं ई। और उस ई से एक 15 ओम का रजिस्टर जुड़ा है, वो आकर के बैटरी के निगेटिव टर्मिनल से जुड़ा है, तो इन दोनों के जंक्शन को लिख देते हैं एफ। तो इतना क्लियर हो गया कि सबसे पहला स्टेप है जंक्शन से उनको आइडेंटिफाई कर लेते हैं। अब अगला स्टेप क्या है, सेकेंड स्टेप कि merge the junction between which there is no component, यानी जिन दो जंक्शंस के बीच में कोई कंपोनेंट नहीं है उनको आपस में मर्ज कर दीजिए। तो ये दूसरा कॉन्सेप्ट है। तो ई और डी के बीच में कोई भी कंपोनेंट नहीं लगा है तो हम इसको मर्ज कर सकते हैं। अब इसको मर्ज करके हम रीड्रा कर देते हैं, तो इस तरह का ये बन गया। ठीक है, अब तीसरा पॉइंट नोट करिए, अगला कॉन्सेप्ट क्या है, remove simple junctions of two resistors. अब जितने भी दो resistors आपस में कनेक्टेड हैं उनको सिंपली उस जंक्शन को रिमूव करना है। तो अब यहाँ देखिए B junction B C D, B और सी के बीच में एक 5 ओम का, सी और डी के बीच में 25 ओम का। तो यहाँ से हम जंक्शन सी को रिमूव करेंगे। तो क्या करेंगे, यहाँ से ये दिख रहा है कि आपको एक 5 ओम का यानी 5 ओम एंड 25 ओम के दो resistance जो है series में है। तो इन resistance की इक्विवेलेंट resistance वैल्यू हो जाएगी सिंपली series में एडिशन से होती है, तो R one plus R two की वैल्यू क्या है, five plus twenty five ohm, ये हो गया 30 ओम।
अब इसको हम रीड्रा कर देते हैं। तो रीड्रा करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये देखिए दस ओम, बी जंक्शन बी पर क्या होगा, बी से एक तीस ओम निकलेगा, एक बीस ओम निकलेगा, और ये दोनों को ज्वाइन करने के बाद में एक तीस ओम निकल जाएगा। और ये जंक्शन डी था, और डी और ई के बीच में हमने बताया कि ऐसे जंक्शन जिनके बीच में कोई कंपोनेंट नहीं है उनको रिमूव कर दीजिए। तो अभी आप देख लीजिए कि ये आपको क्या दिख गया, तीन Parallel रजिस्टर दिख गए जो आपस में तीस ओम, बीस ओम और तीस ओम ये आपस में Parallel circuit में है। अब इस Parallel circuit का इक्विवेलेंट resistance कैसे निकालेंगे, ये बी और ई के बीच में हम इक्विवेलेंट resistance निकालना है, जंक्शन बी और जंक्शन ई के बीच में। तो one upon R parallel is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. R one की वैल्यू, आर वन की वैल्यू कितनी है, थर्टी ओम, तो one upon thirty plus one upon twenty plus one upon thirty. LCM लेकर के ऐड करिए, क्या होगा, सिक्सटी आएगा। Two plus three plus two equal to seven upon sixty. तो इसके बीच equivalent resistance R P equal to sixty upon seven, ये हो गया एट पॉइंट फाइव। अब यहाँ पे ये जो तीनों रजिस्टर थे इनके लिए इक्विवेलेंट रजिस्टर कितना आ गया, एट पॉइंट फाइव सिक्स ओम। तो रिप्लेस कर दीजिए इन तीनों को, तो यहाँ पे लिख दीजिए एट पॉइंट फाइव सिक्स ओम। तो अब देखिए, अब ये तो आपको दिख गया कि जंक्शन बी और ई के बीच में एक रजिस्टर है और ई और एफ के बीच में एक रजिस्टर है और ए और बी के बीच में एक रजिस्टर है। तो ये तीनों सीरीज में हुए कि नहीं हुए? तो इनको एक सीरीज रजिस्टर की तरह उसका इक्विवेलेंट resistance निकाल लीजिए, ten ohm plus eight point five six ohm plus fifteen ohm, इसको ऐड कर लीजिए, सिंपली इस इक्विवेलेंट resistance निकल गया ten plus fifteen twenty five plus eight point five six thirty three point five six. तो यह है थर्टी थ्री पॉइंट फाइव सिक्स इसका इक्विवेलेंट resistance आ गया इस सर्किट का। कुछ और कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस के साथ में हम हाजिर होंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए नमस्कार, जय Hind and thank you for watching HTB HiTech BABAJi simply watch and learn. Vande Mataram.